नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम लोग हेल्थ से जुड़ी एक इम्पॉर्टेंट news पर चर्चा करेंगे। 27 सितंबर को हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने नेशनल डिजिटल हेल्थ योजना की शुरुआत की है। इसी से जुड़ी सारी जानकारी को हम समझेंगे। ये डिजिटल हेल्थ योजना क्या है, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी है, भारत में डिजिटल स्वास्थ्य की स्थिति क्या है और इसके मार्ग में अभी क्या-क्या चुनौतियाँ हैं, इसके बारे में जानेंगे इस वीडियो में। Ayushman Bharat digital health mission की शुरुआत मोदी द्वारा की गई। पिछले साल यानी 15 अगस्त 2020 को स्वतंत्रता दिवस पर मोदी ने घोषणा की थी कि नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की शुरुआत की जाएगी। फिर उसके बाद से ये पायलट प्रोजेक्ट के अंडर इसे शुरू किया गया था और प्रेजेंट टाइम में छः केंद्र शासित राज्यों में इसे इस योजना को चलाया जा रहा है और अब आज से इस प्रोजेक्ट को पूरे देश भर में शुरू किया जाएगा। इस डिजिटल हेल्थ मिशन में कई इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे इसमें एक एच I D यानी हेल्थ आइडेंटिटी कार्ड बनाने की भी बात की गई है। इसके तहत जिस भी व्यक्ति का कार्ड होगा उसकी पर्सनल डिटेल को इसमें जोड़ा जाएगा, जो भी हेल्थ रिकॉर्ड होंगे उसको इसमें जोड़ा जाएगा। ये सभी जानकारियाँ नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के तहत एकत्रित की जाएंगी। इसमें health care professional registry HPR और health care facilities registries HFR की सुविधा भी होगी। आप सोच रहे होंगे कि ये क्या है, तो इनका मतलब होता है कि जो भी प्रोफेशनल हैं, प्रोफेशनल डॉक्टर्स, नर्सेज और जो फैसिलिटीज़ है उन्हें एक साथ एक मंच पर लाना है और उसके माध्यम से जो आम जनता है उसे बेहतरीन और अच्छा इलाज मिले, सरल तरीके से स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराना, इन सब की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होगी। तो इसका PURPOSE यही है कि एक साथ स्वास्थ्य सुविधा सभी को उपलब्ध कराना हो। तो इससे आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा कि ये किस तरीके से काम करेगा। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी हैं कि ये मिशन भारत के सभी व्यक्तियों के लिए लागू होगा। ये किसी विशेष वर्ग के लिए, जैसे कोई पिछड़ा वर्ग है या कोई अछूता है जो इलाज नहीं करा पा रहा है, उन सब के लिए नहीं, ये पूरे देश में सभी के लिए एक प्रकार से लागू किया जाएगा। और ये सारी चीज़ें नेशनल हेल्थ अथॉरिटी NHA के तहत लागू किया जाएगा और ये अथॉरिटी भारत के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अंडर कार्य करेगी। अब इसमें डिजिटल हेल्थ की जो बात हो रही है, इसमें जो भी डाटा, जो भी जानकारी होगी वो पूरे देश भर में हॉस्पिटल्स हैं, सुविधाएं हैं, ये सभी एक साथ कंबाइंड रूप से काम करेगी। इसके अंतर्गत इलेक्ट्रॉनिक यानी डिजिटल के माध्यम से इससे जो भी मरीज होगा उन्हें डॉक्टर से मिलने या डॉक्टर को मरीजों से मिलने में मदद मिलेगी, स्वास्थ्य सेवा का लाभ लेने में आसानी होगा। अब बात करते हैं कि भारत में डिजिटल स्वास्थ्य सुविधाओं की स्थिति कैसी है। भारत में Telemedicine के तहत स्वास्थ्य सुविधाएं दी जा रही हैं। Telemedicine का मतलब यह है कि दूर रहते हुए भी चिकित्सा का लाभ उपलब्ध करवाना। इसके अंतर्गत जैसे भारत में ई संजीवनी योजना है, इसमें देश भर के कई हॉस्पिटल्स को लाया गया है और लोग अपने ज़रूरत के हिसाब से अपना इलाज करा लेते हैं और लाभ ले लेते हैं।
फिर इसके बाद है यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज। इसके अंतर्गत भी भारत में कई काम हुए हैं, जैसे आरोग्य सेतु, कोविन, आयुष्मान भारत, जन आरोग्य योजना, ये सभी सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज में आते हैं। यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का मतलब है इसमें सभी व्यक्ति जो भारत में निवास कर रहा है सबके स्वास्थ्य का ख्याल रखने की बात इसमें की जाती है और भारत के रूरल हेल्थ में भी काफ़ी अच्छा प्रोग्रेशन कर रहा है। इसमें जो भी ग्रामीण लोग हैं उनको स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध आसानी से हो जाती है, उन तक पहुँच बनती है। राष्ट्रीय ग्रामीण Health Mission की शुरुआत 2005 में की गई थी। तो अब आप समझ सकते हैं कि पिछले कुछ वर्षों में भारत में भी स्वास्थ्य की स्थिति काफ़ी हद तक सही दिशा में चल रही है, लेकिन इसके बाद भी कई चुनौतियाँ हैं, चैलेंजेस हैं, जिन्हें अभी भी ख़त्म करने की ज़रूरत है। चैलेंजेस में जैसे इंफ्रास्ट्रक्चरल इम्फेसिस, इसका मतलब है कि भारत में कई ऐसे ज़िले, गांव हैं जहां प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध है, लेकिन वहां की स्थिति जर्जर है या बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। जो व्यवस्था होनी चाहिए उसका संचालन सही तरीके से नहीं हो पा रहा है। दूसरा है टेक्निकल ब्लॉकेज, यानी तकनीकी रुकावट। जाहिर सी बात है, जब हम Digital Health Mission को अपना तो रहे हैं, लेकिन जो सामान्य व्यक्ति है, आम आदमी है, जिसे डिजिटली ऑपरेट करना नहीं आता, जो पढ़ा लिखा नहीं है, तो वो कैसे इस इस व्यवस्था का लाभ लेगा। तो जो उनको टेक्नोलॉजी से रिलेट रुकावटें आती हैं उनका भी समाधान करने की ज़रूरत है और उन्हें सही उपचार मिल जाए इसकी व्यवस्था करने की आवश्यकता है। अब इसमें तीसरा है मॉनिटरिंग चैलेंजेस। जब हम बहुत बड़े पैमाने पर हर एक व्यक्ति का हेल्थ डाटा रखेंगे तो उसके हिसाब से सही तरीके से मॉनिटरिंग भी की जानी चाहिए ताकि किसी की भी हेल्थ डाटा लीक ना हो सके। हालांकि अभी तक ये कहा गया है कि जो भी डाटा रखा जाएगा वो बिना उस व्यक्ति की सहमति के किसी को भी नहीं दिया जाएगा। अब चौथा है पब्लिक अवेयरनेस, जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है हमारे देश में। इसमें भी काफ़ी ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि जब तक एक आम व्यक्ति को जानकारी नहीं होगी कि इस तरह का कोई मिशन आया है या इस तरीके की कोई व्यवस्था लागू की गई है जिसके माध्यम से हम देश भर में कहीं भी किसी भी तरीके का इलाज करवा सकते हैं, या कोई व्यक्ति है जिसका मेडिकल रिकॉर्ड खो गया है या नील हो गया है, वैसी स्थिति में भी वो इस माध्यम से कैसे लाभ ले सकता है और आगे भी अपने मेडिकल रिकॉर्ड को दुरुस्त करवा सकता है। आप जानते ही हैं कि हमारे देश में कई अच्छी योजनाएं चलाई जाती हैं, लेकिन पब्लिक अवेयरनेस न होने की वजह से पब्लिक उसका सही ढंग से लाभ नहीं उठा पाती और ऐसी योजनाएं धरी की धरी रह जाती हैं। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है हमारी जनता को अवेयर होना और जो योजनाएं चल रही हैं, जिस तरीके की व्यवस्था Digital Health Mission में लाई गई है, इसका पूरा लाभ जनता उठा सके, इसलिए पब्लिक अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो अब आप समझ गए होंगे नेशनल Digital Health Mission के बारे में। इसमें पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.